परिचाय बच्चों, हम सभी अब अफकलज के बारे में चानते हैं आज हम समाकलनों के बारे में चानेंगे सेर, समाकलन, वे क्या हैं? क्या वे अफकलनों से संबंदित हैं? हाराहुल, समाकलन अफकलनों से संबंदित हैं वे प्रती अफकलज हैं क्या आप जो कह रहे हैं वो यह है कि यदि साइन एक्स का अफ कलन कौस एक्स है तब कौस एक्स का समा कलन साइन एक्स होगा बहुत अच्छे राहुल हाँ, मैं यही कह रहा हूँ आओ, मैं तुम सभी को समाकल्नों के बारे में और बताता हूँ इस पार्ट में आप फल्नों के समाकल्नों के बारे में जानेंगे उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न कर्दे में सक्षम हो जाएंगे समाकल्न और अफकल्न के बीच अंतर निकालना प्रतिस्थापन द्वारा समाकल्न निकालना त्रीकोण मितिये सर्व समिकाउं का उपयोग करके समाकल्न निकालना आशिक भिन्नों का उपयोग करके समाकल्न निकालना खंडशा समाकल्न निकालना योगभल की सीमा के रूप में निश्चित समाकल्न निकालना कलन की आधार भूत प्रमेह का उप्योग करके निश्चित समाकलन निकालना और प्रतिस थापन द्वारा निश्चित समाकलन निकालना. अब कलन के व्यूत करम प्रकरम के रूप में समाकलन. यदि capital F of X का अफगलन कुणांक F of X है अर्थात capital F of X का D बटा D X बराबर है F of X के तब हम कहते हैं कि F of X के प्रति अफगलज या समाकलन capital F और X को निमने रूप से लिखा जाता है ये समाकलन की धारणा है समाकलन के इस प्रतिक का आशे है F of X समाकल है X समाकलन का चर है तथा D X X के सापेक्ष समाकलन को निरूपित करता है किसी चोहरस C के लिए निमन समी करा है X के सापेक्ष का F समाकलन X का F जमासी है जहां C एक स्वेच अचर है ये दिखाता है कि capital F of X तथा X का F जमासी का दोनों एक ही फलन F of X के समाकलन है इस प्रकार C के विभिन मानों के लिए हमें F of X के विभिन समाकलन राब्द होते हैं अठाथ F of X का समाकलन निश्चित नहीं है इस गुण के प्रभाव से capital F of X को F of X का निश्चित समाकलन कहा जाता है अवकलन के विउतकरम प्रकरम के रूप में समाकलन कुछ महतपून समाकलन निश्चित है अवकलन के विउतकरम प्रकरम के रूप में समाकलन कुछ अनिश्चित समाकलन के गुण धर्म निवने लिखे थैं एक यदि C कोई अचर राशी है तब F of X X का एक फलन है तब X के सापेक्ष C गुणा F of X का समाकलन बराबर C गुणा X के सापेक्ष F of X का समाकलन दो दो फलनों के योग या अंतर का समाकलन उनके समाकलन के योग या अंतर के पराबर होता है जोकी दिया हुआ है यदि X के सापेक्ष F का समाकलन बराबर Y X जमां C टैश हो तब X के सापेक्ष F of A X जमां B का समाकलन बराबर 1 बटा A गुणा Y A X जमां B जमां C है उदारन निम्न का समाकलन ग्याद कीजे हल दिया गया समी करन निम्न लिकित है समाकलन के कोण धर्म से हम इसे निम्न प्रकार लिख सकते हैं अफकलन के व्यूत करम प्रकरम के रूप में समाकलन अफकलन और समाकलन के बीच तुलना अफकलन में एक फलन का अफकलज क्याती अस्तित्व में हो तो एक इकाई फलन होता है जहां समाकलन के रूप में एक फलन का समाकलन अईत्वित्य नहीं है अफकलन में एक बहुपद P के अफकलन के पश्चाद परिणाम बहुपद होदा है जिसकी घाद एक होदी है एवं जो कैपिटल P की घाद से कम होदी है जहां समय कलन के रूप में एक बहुपद कैपिटल पी के अफकलन के पश्चाद परिराम बहुपद होता है जिसकी घात एक होती है एवं जो कैपिटल पी की घात से अधिक होती है अफकलन में अफकलज का उपयोग कुछ भौतिक राशियों का मान क्यात करने के लिए किया जाता है जैसे जब किसी समय टी पर तै की गई दूरी क्यात हो तो एक गती मान कण का वेक निकालने में जहां समाकलन के रूप में समाकलन का उपयोग, जब किसी समयटी पर वेक्यात हो तो तै की कई दूरी का परिकलन करने में किया जाता है समाकलन के विधिया समाकलन की तीन विधिया हैं, वे हैं प्रतिस्थापन के द्वारा समाकलन आंशिक भिन्न का उपयोग करके समाकलन निकालन और खंडशा समाकलन प्रतिस्थापन के द्वारा समाकलन में हम एक स्वातंत्र चर को एक दूसरे चर में बदलते हैं कुछ त्रीकून में दिये सर्व समिकाओं के समकलन निम्न हैं। उधारन निम्न का मोलियांकन कीजिए। फल चरन एक एक प्रतिस्थापन फलन यू का चैन कीजिए। प्रतिस्थापन फलन यू पराबर दो एक्स जमा तीन है। चरन तो डी एक्स कमान ग्याद कीजिए। 2x जमा 3 बराबर u, x के सापेक्ष अफकलन करदें पर, 2 बराबर du बटा dx, dx बराबर 1 बटा 2du प्राप्त होगा, चरण 3, प्रतिस्थापन करदें पर निम्न प्राप्त होगा, x के सापेक्ष 2x जमा 3 की घाथ 4 का समा कलन बराबर u के सापेक्ष u की घाथ 4 गुणा 1 बटा 2 का समा कलन, चरण 4, परिणामी समा कलन का समा कलन करने पर निम्न प्राप्त होगा, चरण 5, प्रारंभिक्चर x पर लोटने पर हमें निम्न प्राप्त होगा, अता हल है X के सापेक्ष 2X जमा 3 की घाथ 4 का समाकलन पराबर 2X जमा 3 की घाथ 5 बटे 10 जमा सी त्रीकोन मिथिये सर्व समीगाउं का उप्योग करके समाकलन निकालना जब समाकलन एक त्रीकोन मिथिये फलन हो तब हम त्रीकोन मिथिये सूद्रों का उप्योग करके दिये गए फलन को मानक समाकलन या उनके बीच गणितिये योग फल में बदलते हैं साइन वर्ग एमेक्स बराबर एक घटा कॉस दो एमेक्स बटे दो कॉस वर्ग एमेक्स बराबर एक जमा कॉस दो एमेक्स बटे दो साइन एमेक्स बराबर दो साइन एमेक्स बटे दो कॉस एमेक्स बटे दो साइन घन एमेक्स बराबर तीन साइन एमेक्स घटा साइन तीन एमेक्स बटे चार कॉज घन एमेक्स बराबर तीन कॉज एमेक्स जमा कॉज तीन एमेक्स बटे चार टैन वर्ग एमेक्स बराबर सेक वर्ग एमेक्स घटा एक कॉट वर्ग Mx बराबर कॉज एक वर्ग Mx घटा एक दो कॉज कैपिटल A कॉज कैपिटल B बराबर कॉज A जमा B जमा कॉज A घटा B दो साइन कैपिटल A कॉज कैपिटल B बराबर साइन A जमा B जमा साइन A घटा B दो साइन, कैपिटल A, साइन कैपिटल B, वराबर कॉज A, घटा बी, घटा कॉज A, चमा बी उधारण, मुल्यांकन कीजे, X के सावेक्ष कॉज वर्क, 3X घटा 5 का समह कलन हल, निवन समी करण दिया है, तूत्र का उप्योग करने पर हमें प्राप्त होता है X के सावेक्ष 1, जमा कॉज 2, घटा 5 का समह कलन, जो की पराबर है एक पटा 2 गुणा, X के सावेक्ष 1, जमा कॉज 6X घटा 10 का समह कलन, जो पराबर होगा एक पटे 2 गुणा, X जमा 1 पटे 6 गुणा, साइन 6X घटा 10 जमा C के, जहां C त्विच अचर है कुछ विशेष्ट फल्लों का समा कलन, आईए, अब हम कुछ नीचे दिये हुए विशेष्ट समा कलन के बारे में जाने कुछ विशेष्ट फल्लों का समा कलन, निम्न प्रकार के समा कलन, X के सावेक्ष 1 बटा, AX वर्ग जमा BX जमा C का समा कलन, तथा X के सावेक्ष 1 बटा वर्ग कूल AX वर्ग जमा BX जमा C का समा कलन. कारे नियाम चरण एक निम्न रूप प्राप्त करने के लिए गुणाक X वर्ग को दुई खात समीकरण के बाहर लेकर गुणाक X वर्ग को संगत बनाते हैं. ए गुणा X वर्ग जमा B बटा A गुणा X जमा C बटा A चरण तो निम्न रूप प्राप्त करने के लिए एक्स के गुणां के आधे के वर्ग को जोड़ कर एवं घटा कर X वर्ग तथा X वाले पदों में वर्ग को पूण करते हैं. ए गुणा X जमा B बटा 2A वर्ग जमा C बटा A माइनस B वर्ग बटा 4A वर्ग. चरण तीन समाकले को एक विशेश प्रकार के समाकलन में परिवर्थित किया जाता है. चरण चार फलन का समाकलन ग्याद कीजिए. निम्न प्रकार के समाकलन एक्स के सापेक्ष PX जमा Q बटा AX वर्ग जमा BX जमा C का समाकलन एवं एक्स के सापेक्ष PX जमा Q बटा वर्ग मूल AX वर्ग जमा BX जमा C का समाकलन. कारिनियम P X जमा Q बराबर λेम्टा गुणा 2A X जमा B जमा मू रखने पर इसका तातपर है P X जमा Q बराबर λेम्टा गुणा दूई घात समय करन का अफकलाज जमा मू दोनों पक्षों के कुणांक X और अचरपत की तुलना करने पर मानों को रखने के बाद समाकलन को विशेश समाकलन में परिवर्दित किया जाता है उधारण एक, मूल्यांकन कीजे, x के साबेक्ष 1 पटा 1 घटा 9x वर्ग का समाकलन हल, दिया है x के साबेक्ष 1 पटा 1 घटा 9x वर्ग का समाकलन इसे निम्न परकार से भी लिखा जा सकता है एक बटा नौ गुणा एक्स के सापेक्ष एक बटा एक्स वर्ग घटा दो बटा तीन वर्ग का समह कलान निमने कतित सूत्र को लागू करने पर एक बटा नौ गुणा एक बटा दो गुणा दो बटा तीन गुणा एकस घटा दो के बहुलक का लॉग बटा तीन भाग एकस जमा दो बटा तीन जमा सी एक बटा बारा गुणा तीन एक्स घटा दो के बहुलक का लॉग भाग तीन एक्स जमा दो जमा सी जहां सी एक स्वेच अचर है उधारण दो मुल्यांकन करें एक्स के सापेक्ष एक बटा एक्स वर्ग जमा तीन एक्स जमा तीन का समा कलन हल दिया है एक्स के सापेक्ष एक बटा एक्स वर्ग जमा तीन एक्स जमा तीन का समा कलन सर्व प्रथम तीन बटा दो वर्ग को जोड़कर तथा घटाते हुए एक्स वर्ग तथा एक्स वाले पदों में वर्ग को पून करते हैं एक भाग एक्स जमा तीन बटा दो वर्ग घटा नौ बटा चार जमा तीन का समह कलन बराबर एक भाग एक्स जमा तीन बटा दो वर्ग जमा वर्ग मूल तीन बटा दो वर्ग निमनित कतित सूत्र को लागू करने पर हमें मिलता है एक भाग वर्ग मूल 3 बटा 2, 10, व्यूत करम X, जमा 3 बटा 2, बटा वर्ग मूल 3, बटा 2, 80, दो बटा वर्ग मूल 3, 10, व्यूत करम 2X, जमा 3, बटा 3, 80, जहां सी एक स्विच अचर है। उदारण 3, बोल यांकन कीचे, X के सापेक्ष 6X, जमा 5 बटा वर्ग मूल 6, जमा 1 घटा 2X वर्ग का समाकलां। हल, मानकी आई पराबर X के सापेक्ष 6X, जमा 5 बटा वर्ग मूल 6, जमा 1 घटा 2X वर्ग का समाकलां। मानकी 6X, जमा 5 बटा वर्ग का समाकलां। अतैव, कबिटल B बराबर 13 पटे 2, अतैव, 6X जमा 5 बराबर घटा 3 बटा 2 गुण 1, घटा 4X जमा 13 पटे 2। अतैव, आई बराबर X के सापेक्ष, घटा 3 बटा 2 गुण 1, घटा 4X जमा 13 पटा 2 भाग वर्ग मूल 6 जमा X घटा 2X वर्ग का समाकलां। इसे समीकरण एक से चिनहित करें। 6 जमा X घटा 2X वर्ग बराबर T रखने पर, तब 1 घटा 4X dx बराबर dt। अब X के सापेक्ष 1 घटा 4X बटा वर्ग मूल 6 जमा X घटा 2X वर्ग का समाकलां। बराबर X के सापेक्ष 1 घटा वर्ग मूल T का समाकलां। बराबर X के सापेक्ष T घट घटा 1 घटा 2 का समाकलां। बराबर T की घट 1 घटा 2 भाग 1 घटा 2 बराबर 2 वर्ग मूल T बराबर 2 वर्ग मूल 6 जमा X घटा 2 वर्ग X। इसके अतरिक्त X के सापेक्ष 1 घटा वर्ग मूल 6 जमा X घटा 2 वर्ग X का समाकलां। बराबर एक्स के सापेक्ष एक बटा वर्ग मूल दो गुणा तीन जमा एक्स बटा दो घटा एक्स वर्ग का समखलन। बराबर एक बटा वर्ग मूल दो गुणा एक्स के सापेक्ष एक बटा वर्ग मूल उन्चास बटा सोला घटा एक्स वर्ग घटा एक्स बटा दो जमा एक बटा सोला का समाकलन। निम्निक कतिस सूत्र का प्रेयोग करने पर बराबर एक पटा वर्क मोल दो साइन व्यूत करम चार एकस घटा एक पटा साथ. समिकरन एक से आई पराबर घटा तीन गुणा वर्क मोल छै जमा एकस घटा दो एकस वर्ग जमा तेरा बटा दो वर्ग मोल दो साइन व्यूत करम चार एकस घटा एक पटे साथ जमा सी जहां सी एक स्वेच अचर है. आंशिक भिन्नू द्वारा समा कलन पी एकस बटा क्यू एकस प्रकार के समा कलन को समा कली के आंशिक भिन्न में हल करके समा कलित किया जा सकता है. पशर्ते क्यू एकस शून के पराबर ना हो. यदि PX की घात QX से कम है तो परिमे भलन को आशिक भिन्न का उप्योग करते हुए समाकलित किया जा सकता है यदि PX की घात QX से अधिक हो तब हम सबसे पहले लंबे विभाजन की प्रक्रिया का उप्योग करके घात को कम करते हैं और निम्ने नुसार रूप बनाते हैं RX जमा FX बटा QX तथा फिर इसे आशिक भिन्नों का उप्योग करके समाकलित करते हैं आशिक भिन्नों के विभिन रूप एक जब भाजक में गैर पुन्दा व्रित रहकिक कारक समलित हैं तब QX बराबर X घटा A गुणा X घटा B यदि PX जमा Q बटा X घटा A गुणा X घटा B एक परिमे फलन है तो इसका आशिक भिन्न केपिटल A बटा X घटा A जमा B बटा X घटा B है दो जब भाजक में गैर पुन्दा व्रित तथा पुन्दा व्रित रहकिक कारक समलित हैं तब QX बराबर X घटा A गुणा X घटा B गुणा X घटा B एक परिमे फलन है तो इसका आशिक भिन्न केपिटल A बटा X घटा A जमा B बटा X घटा A वर्ग जमा C बटा X घटा B है तीन जब भाजक में गैर पुन्दा व्रित तुई खात खंड समलित हों जिसे आगे विभाजित नहीं किया जा सकता तब QX बराबर X घटा A एक वर्ग जमा BX जमा C यदि PX वर्ग जमा QX जमा R बटा X घटा A गुणा X घटा BX जमा C एक परिमय फलन हो तब इसका आशिक भिन्द कैपिटल A बटा X घटा A जमा BX जमा C बटा X वर्ग जमा BX जमा C है चार जब भाजक में एक पुन्रा व्रित दुई घात खंड समलित हो जिसे आगे विभाजित नहीं किया जा सकता तब QX बड़ाबर AX वर्ग जमा BX जमा C का वर्ग यदि BX वर्ग जमा QX जमा R बटा AX वर्ग जमा BX जमा C का वर्ग एक परिमय फलन हो तब इसका आशिक भिन AX जमा B बटा AX वर्ग जमा BX जमा C जमा CX जमा D बटा AX वर्ग जमा BX जमा C के पूरे का वर्ग है उधारन मोलियांकन कीजे X के सापेक्ष 5X बटा AX जमा 1 गुणा AX वर्ग जमा 4 का समा कलन हल माना की आई परावर AX के सापेक्ष 5X बटा AX जमा 1 गुणा AX वर्ग जमा 4 का समा कलन इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है बरावर X के सापेक्ष 5X बटा AX जमा 1 गुणा AX जमा 2 गुणा AX गुणा 2 का समा कलन माना की पाँच एक्स बटा AX जमा 1 गुणा AX जमा 2 गुणा AX गुणा AX जमा 2 गुणा X घटा दो, दोनों पक्षों में X जमा एक, X जमा दो, X घटा दो से गुणा करने पर, 5X बराबर, केप्टल एक गुणा, X जमा दो, गुणा, X घटा दो, जमा, B गुणा, X जमा एक, गुणा, X घटा दो, जमा, C गुणा, X जमा एक, गुणा, X जमा दो, गुणांक X वर्ग तथा X पदों की तुल्ना करने के बाद Capital A पराबर 5 बटा 3 Capital B पराबर घटा 5 बटा 2 Capital C पराबर 5 बटा 6 अतैव 5X बटा X जमा 1 गुणा X जमा 2 गुणा X घटा 2 बटा 5 बटा 3 गुणा X जमा 1 गुणा 5 बटा 2 गुणा X जमा 2 जमा 5 बटा 6 गुणा X घटा 2 अतेव आई बराबर एक्स के सापेक्ष 5 बटा 3 गुणा एक्स जमा एक घटा 5 बटा 2 गुणा एक्स जमा 2 जमा 5 बटा 6 गुणा एक्स घटा 2 का समा कलन बराबर 5 बटा 3 एक्स जमा एक के बहुलक का लौग गटा 5 बटा 2 एक्स जमा 2 के बहुलक का लौग जमा 5 बटा 6 गटा 2 का बहुलक जमा सी जहां सी एक स्वेच अचर है खंडिशा समाकलन कारे नियम यदि U और V X के दो फलन हो तब दो फलनों के गुणन का समाकलन पराबर पहला फलन गुणे दूसरे का समाकलन घटा पहले का अवकलन गुणे दूसरे फलन का समाकलन का समाकलन यदि दो विभिन प्रकार के फलन हो, तब हम पहले फलन का चयन उस फलन के रूप में कर जकते हैं, जिसका प्रथमाक्षर शब्द I-Late में सबसे पहले आता है यहां, Capital I का मतलब है प्रतिलोम त्रीकून में तिये फलन Capital L का मतलब है लगू गण किये फलन Capital T का मतलब है त्रीकून में तिये फलन और Capital E का मतलब है जर घातां किये फलन इस इस्तिती में दूनों फलन यदि त्रीकून में तिये हैं, तब इस फलन को दूतिये फलन के रूप में लेते हैं, जिसका समगलन सरल है और यदि दूनों फलन बीज गणितिये हैं, तब इस फलन को प्रतम फलन के रूप में लेते हैं, जिसका आफकल अज सरल है उधारन, मोलियांकन कीजिए, एक्स के सापेक्ष, एक्स सेक पर्ग, दो एक्स का समा कलन कल, माना की आई बराबर एक्स के सापेक्ष, एक्स सेक पर्ग, दो एक्स का समा कलन खंडशा समाकलन का प्रयोग करने पर आई पराबर एक्स गुणा एक्स के सापेक्ष एक्स सेक वर्ग दो एक्स का समाकलन घटा एक्स गुणा सेक वर्ग दो एक्स के समाकलन का अवकलन का समाकलन आई पराबर X गुणा X के सापेक्ष X सेक वर्ग 2X का समाकलन घटा 1 गुणा सेक वर्ग 2X का समाकलन का समाकलन आई पराबर X गुणा 10 दो X खा 2 घटा 1 बटा 2 गुणा X के सापेक्ष 10 दो X का समाकलन आई पराबर एक्स गुणा 10 दो एक्स घाद दो जमा एक बटा चार कॉस दो एक्स जमा सी के बहुलक का लॉक जहां सी एक स्वेच अचर है खंडिशा समाकलन विभिन प्रकार के समाकलन एक्स के सापेक्ष एखाद एक्स गुणा एफ एक्स जमा एफ डैश एक्स का समाकलन बराबर एखाद एक्स गुणा एफ एक्स जमा सी जहां सी एक स्वेच अचर है तीन और मानक समाकलन हैं जमा एक्स वर्ग जमा एक्स वर्ग बटा दो एक्स के बहुलक का लौग जमा वर्ग मोल एक्स वर्ग जमा एक्स वर्ग जमा सी समाकलन वर्ग मोल एक्स वर्ग घटा ए वर्ग बराबर एक्स बटा दो गुणा वर्ग मोल एक्स वर्ग घटा ए वर्ग बटा दो एक्स के बहुलक का लौग जमा वर्कमोल एक्स वर्ग घटा ए वर्ग जमा सी जहां सी रिच अजर है उदारण मुल्यांकन कीजे एक्स के सापेक्ष वर्ग मूल तीन एक्स वर्ग घटा नौ का समा कलन फल दिया है एक्स के सापेक्ष वर्ग मूल तीन एक्स वर्ग घटा नौ का समा कलन इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है वर्ग मूल तीन गुणा एक्स के सापेक्ष वर्ग मूल एक्स वर्ग घटा तीन का समा कलन वर्ग मोल 3 गुणा X के सापेक्ष वर्ग मोल X वर्ग घटा वर्ग मोल 3 वर्ग का समा कलन नीचे दिया के असूत्र प्रयोक करने पर वर्ग मोल 3 गुणा X बटा 2 गुणा वर्ग मोल X वर्ग घटा वर्ग मोल 3 वर्ग घटा वर्ग मोल 3 वर्ग बटा 2 X के बहुलक का लौग जमा वर्ग मोल X वर्ग घटा वर्ग मोल 3 वर्ग जमा सी इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है वर्ग मोल 3 गुणा x बटा 2 गुणा वर्ग मोल x वर्ग घटा 3 गटा 3 बटा 2 x के बहुलक का लौग जमा वर्ग मोल x वर्ग घटा 3 जमा सी जहां सी एक स्वेच अचर है निश्चित समाकलन माना की किसी फलन f of x का कोई प्रती अफकलज या समाकलन capital f of x है तब 374 x के दोनों मानों a तथा b के लिए अंतर capital f of b घटा capital f of a को a से b के और f of x का निश्चित समाकलन कहते हैं तथा इसे निवन प्रकार से प्रतशित किया जाता है निवन सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन इस प्रकार निवन सीमा a तथा उच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर capital f of b घटा capital f of a जहां f of x का तथी अफकलज या समाकलन capital f of x है a और b समाकलन की सीमा कहलाती है a एक निमन सीमा तथा बी एक उच्च सीमा है प्राया capital f of b घटा capital f of a capital f of x निमन सीमा a तथा उच्च सीमा बी वाले लेखन का संक्षिप्ति करण है निश्चित समाकलन योग की सीमा की रूप में निश्चित समाकलन बाना की f of x, x का कोई फलन है जो संवृत अंत्राल a b पर संतत है एक प्राक्रित संक्या n के लिए h परिभाशित है h बराबर b घटा a बटा n योग की सीमा h कुणा a का f जमा a जमा h का f जमा a जमा 2h का f इत्यादी a जमा n घटा a का f कुणा h तक इस तरह n के अनंद तक पहुँचने को अंत्राल a b पर फलन f of x का निश्चित समाकलन कहा जाता है तथा इसे निम्न प्रकार से निरूपित किया जाता है निम्न सीमा a तथा उच्छ सीमा b के साथ x के सापेक्श f of x का समाकलन अत्यव निम्न सीमा a तथा उच्छ सीमा b के साथ x के सापेक्श f of x का समाकलन बराबर सीमा h अप्रोच इस शून ने h कुणा a का f जमा a जमा h का f जमा a जमा 2h का f इत्यादी a जमा n घटा a का f कुणा h तक हम निश्च समाकलन को परिभाशित कर चुके हैं जहां निम्न सीमा उच्छ सीमा से कम है यदि a b से पड़ा है तब हम परिभाशित करते हैं निम्न सीमा a तथा उच्छ सीमा b के साथ x के सापेक्ष f और x का समाकलन बराबर घटा निम्न सीमा b तथा उच्छ सीमा a के साथ x के सापेक्ष f और x का समाकलन हम निम्न को भी परिभाशित करते हैं निम्न सीमा B तथा उच्ज सीमा E के साथ X के सापेक्ष F और X का समकलन बराबर 0 उदारन यूग द्वारा निश्च समकलन का मूलियांकन कीजे X के सापेक्ष X जमाचार का समकलन जहां निम्न सीमा शुनने तथा उच्ज सीमा तीन है हल माना की आई पराबर X के सापेक्ष X जमाचार का समकलन जहां निम्न सीमा शुनने तथा उच्ज सीमा तीन है X के स्तापिक्ष F of X का समा कलन जहां निम्न सीमा 0 ने तथा उच्छ सीमा 3 है उससे I की तुलना करने पर A पराबर 0 ने B पराबर 3 F of X बराबर X जमा 4 H बराबर B घटा A बटा N बराबर 3 घटा 0 बटा N बराबर 3 बटा N N प्राकृत संख्या के अंदर का आता है अतैब जमा आगे N घटा A का F गुणा H तक बराबर लिम्न सीमा 4 जमा H जमा 4 जमा 2H जमा 4 जमा आगे N घटा A का F गुणा H जमा 4 तक बराबर लिमिट H अप्रोचेस 0 जमा H जमा 1 जमा 2 जमा आगे N घटा N जमा 4 N तक N H का मान 3 रखने पर बराबर सीमा H अप्रोचेस 0 जमा 3 गटा H गुणा 3 जमा 4 जमा 3 जमा जमा 12 जमा 2 जमा 23 जमा 2 आधार भूत कलन प्रमय क्शेत्र फलन माना की Y बड़ाबर F of X है तथा वक्र से घिरे भाग का क्शेत्र फल है X के सापेक्ष F of X का समा कलन जहां निम्न सीमा A तथा उच्च सीमा B है माना की X एक बिंदू इस तरह है की X A B के अंतर का दाता है चित्र से X के सापेक्ष F of X का समा कलन जहां निम्न सीमा A तथा उच्च सीमा X है रेखा युक्त भाग के क्शेत्र को दर्शाता है हम इसे क्शेत्र फलन कैपिटल A of X कह सकते हैं कैपिटल A of X बराबर X के सापेक्ष F of X का समा कलन जहां निम्न सीमा A तथा उच्च सीमा X है समा कलन करित की प्रथम आधार भूत प्रमै माना की F बंद अंतराल AB पर एक सतक फलन है तथा माना की कैपिटल A of X एक क्शेत्र फलन है तव AB के अंतरगत X के सभी मानों के लिए कैपिटल A डैश X बराबर F of X समा कलन गणित की दुईतिय आधार भूत प्रमै माना की F बंद अंतराल AB पर पर परिभाशित एक सतक फलन है तथा कैपिटल F, F का प्रती अफकलज या समा कलन है तब X के सापेक्ष F of X का समा कलन जहां निम्न सीमा A तथा उच्च सीमा B है बराबर F of X जहां निम्न सीमा A तथा उच्च सीमा B है बराबर F of B घटा F of A उधार निश्चिस समा कलन का मुल्यांकन कीजे X के सापेक्ष 1 बटा X का समा कलन जहां निम्न सीमा 2 तथा उच्च सीमा 4 है हल हमें क्या थै? X के सापेक्ष 1 बटा X का समा कलन जहां निम्न सीमा 2 तथा उच्च सीमा 4 है कैलकुलस की आधार भूद प्रमैसे X के सावेक्ष एक बटा X का समाकलन जहां निम्र सीमा 2 तथा उच्छ सीमा 4 है बराबर X के बहुलक का लॉग जहां निम्र सीमा 2 तथा उच्छ सीमा 4 है बराबर 4 के बहुलक का लॉग घटा 2 के बहुलक का लॉग बराबर लॉक चार घटा लॉक तो लगू गणा के गुण धर्म का उप्योग करने पर हम इसे इस प्रकार लिख सकते हैं बराबर लॉक चार बटा तो बराबर लॉक तो उधारण आए इसे एक उधारण की सहाइता से समझते हैं मोलियांकन कीजे एक्स के साबेक्ष कौज एक्स बटा एक जमा साइन वर्ग एक्स का समा कलन जहां निम्न सीमा शून्ने तथा उच्छ सीमा पाई बटा दो है हल माना की आई बराबर एक्स के साबेक्ष कौज एक्स बटा एक जमा साइन वर्ग एक्स का समा कलन जहां निम्न सीमा शून्ने तथा उच्छ सीमा पाई बटा दो है माना की जेट बराबर जी आफ एक्स बराबर साइन एक्स एक्स के साबेक्ष अफकलन करने पर dz बटा dx बराबर cos x dz बराबर cos x dx अब हम नई सीमा निकालेंगे जब x बराबर πाई बटा 2 ये इंगित करता है कि z बराबर g आफ πाई बटा 2 बराबर sin πाई बटा 2 बराबर 1 एवं जब x बराबर 0 ने हो तो ये इंगित करता है कि z बराबर g आफ शूने बराबर sin शूने बराबर शूने अदेव x के सापेक्ष cos x बटा 1 जमा साइन वर्ग x का समा कलन जहां निक्न सीमा शूने तथा उच्छ सीमा पाई बटा 2 है z के सापेक्ष 1 बटा 1 जमा z वर्ग का समा कलन जहां निक्न सीमा शूने तथा उच्छ सीमा एक है बराबर 10 विद करम z जहां निक्न सीमा शूने तथा उच्छ सीमा एक है बराबर 10 विद करम एक माइनस 10 विद करम शूने बराबर पाई बटा 4 घटा शूने बराबर पाई पटा चार निश्चिस समा कलनों के कुछ गुण धर्म गुण धर्म निन्निलिकित है क्या आप जानते हैं सर आईसेक निउटन ने स्वातंतर रूप से कलन विक्सित किया सारांश आईए हमने जो कुछ सीगा है उसे संग्शेप में दोहराएं यदि कैपिटल एफ आफ एक्स का अफ कलन कुणांख एफ आफ आफ एक्स है अर्थात डी बटा डी एक्स कैपिटल एफ आफ आफ एक्स बराबर एफ आफ आफ एक्स तब हम कहते हैं कि एफ आफ आफ एक्स का प्रती अफकलज या समाकलन कैपिटल एफ आफ आफ एक्स है एवं जिसे निम्न प्रकार से लिखा जाता है X के सापेक्ष F का समाकलन Capital F of X है समाकलन की तीन विधिया हैं प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन आंशिक भिन द्वारा समाकलन और खंडशा समाकलन प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन की विधी में हम एक स्वातंद्र चर को एक दूसरे चर में बदलते हैं। पी एक्स बटा क्यो एक्स को समाकलिके आंशिक भिन्न में हल करके समाकलित किया जा सकता है बशर्टे क्यो एक्स शोने के परापर नहो यदि यू और वी एक्स के दो फलन है तब दो फलनों के गुणन का समाकलन बराबर प्रतम फलन गुणे दुतिय फलन का समाकलन खटा प्रतम फलन का समाकलन गुणे दुतिय फलन का समाकलन का समाकलन माना कि किसी फलन f of x का वोही प्रती अफकलज या समाकलन capital f of x है तब स्वतंत्र चर x के दो मानों a तथा b के लिए अंतर capital f of b घटा capital f of a को a से b की ओर f of x का निश्चित समाकलन कहते हैं तथा इसे निम्न सीमा a तथा वच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x के समाकलन द्वारा प्रतश्चित किया जाता है इस परकार निम्न सीमा a तथा वच्च सीमा b के साथ x के सापेक्ष f of x का समाकलन बराबर fb घटा f a योग की सीमा के रूप में अंतराल A, B पर फलन F of X का निश्चित समाकलन, निमन सीमा A तथा वच्च सीमा B के साथ X के सापेक्ष F of X का समाकलन, पराबर सीमा H approaches 0H गुणा A का F जमा A, जमा H का F जमा A, जमा 2H का F जमा इत्यादी, A जमा N घटा A का F गुणा H तक, जहां H बराबर B घटा A बटा N, समाकलन करिंद की आधार भूत प्रमय, निमन सीमा A तथा वच्च सीमा B के साथ X के सापेक्ष Fx का समाकलन, बराबर निमन सीमा A तथा वच्च सीमा B के साथ F of X बराबर F of P घटा F of A, में जे गलत भी निमन साथ F